जय हिंद दोस्तों, आज हम एक नई सूचना लेकर के फिर से आपके समक्ष उपस्थित हैं, जो कि रक्षा मंत्रालय भारत सरकार defence research development organisation DRDO से जुड़ा हुआ है। यह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की सबसे ऑनरेबल ऑर्गेनाइजेशन है और इसमें एक नई वैकेंसी आई है जो दो पदों के लिए थी। अब इसके बारे में विस्तार से चर्चा भी करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम ऑफिशियल साइट पर चलते हैं, जहां से इन तमाम जानकारियों का कहां से क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगा सो थोड़ा सा बताने की कोशिश करेंगे। पहला है, इस ऑफिशियल साइट पर जाएंगे तो जैसे ही राइट में क्लिक करेंगे तो दिखेगा आपको इस तरह से कुछ, click here to submit online application form under the CEPTAM। याद रखिए कि एडवर्टीजमेंट में स्पष्ट रूप से बताया गया सारी जानकारी CEPTAM, इसके द्वारा जो भी इंफॉर्मेशन भरनी है वो सब आप अपने पास इकट्ठा कर लें। इसको समझने के लिए एडवर्टीजमेंट को भी एक बार ज़रूर खंगालें और जितने भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं उन सभी को इकट्ठा करें और इस फॉर्म को भरने की कोशिश करें। अच्छा, और इसके बाद और भी इम्पोर्टेंट बात है, जिसे डाउनलोड को एडवर्टीजमेंट करनी है तो आपको इससे नीचे क्लिक कर सकते हैं। डाउनलोड एक्चुअली ऊपर देखना है, यहाँ पे click here to view download how to apply, ये कैसे आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है। अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आती है, जैसे फ़ोटो अपलोड करना है या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, इस तरह कोई दिक्कत आ रही है तो इसके इस नोटिफिकेशन को ज़रूर आप एक बार देख लें, डाउनलोड करें और उसको एक बार सर्च कर लें, फिर then form भरें। लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि फॉर्म जो आज से ही शुरू हुई है और ट्वेंटी थर्ड को लास्ट सितंबर है, ट्वेंटी थर्ड सितंबर को लास्ट डेट है, इसलिए अपने डॉक्यूमेंट समय रहते ही आप तैयार करें और इसको फिल कर दें। और जितने भी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है सबको जो है ट्वेंटी थर्ड सितंबर तक आप फुलफिल करते हो तभी आप भरें। इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो सब बाकायदा बढ़िया से पढ़ लें, फिर उसको भरें। Thank you. Centre for personnel talent management CEPTAM, इसके द्वारा एक पेपर कंडक्ट करना है जिसमें senior technical assistant B STAB जो कि ग्रुप बी है, नॉन गजटेड नॉन मिनिस्ट्रियल, और दूसरा पद है जो कि technician group C non gazetted non ministerial. इसके लिए जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं सबसे पहले उसकी चर्चा करेंगे। क्रूशियल डेट्स फॉर एलिजिबिलिटी जो कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर है, यानी जिसके लिए जो एलिजिबिलिटी होंगी वह सब तेईस सितंबर 2022 तक आपके पास पूरी हो जानी चाहिए। Opening date for online application जो कि आज से ही शुरू हो रहा है, थर्ड सितंबर, समय दस बजे शुरू से दस बजे। Closing date for submission of application twenty third of September शाम के पाँच बजे तक है। Tentative date of tier one जो कि सीबीटी होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, जो कि समय रहते DRDO के वेबसाइट पर पब्लिश कर दिया जाएगा। इसके लिए पे स्केल की अगर बात करें सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट की, तो इसका पे स्केल मैट्रिक्स लेवल सिक्स है, जिसमें थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड से one lakh twelve thousand four hundred जो सेवन सी पी सी के अकॉर्डिंग है। जिसके लिए एज की बात करें तो एटीन टू ट्वेंटी एट ईयर्स चाहिए, जिसमें जो गवर्नमेंट के नॉर्म्स के according S C S T O B C N से नॉन क्रीमिलियर जो ई एस एम है, पी डब्ल्यू बी टी विडोज़ हैं, डाइवोर्सी हैं, वीमेन हैं, women judicially separated from their husbands इस इन सब लोगों के लिए रिलैक्सेशन है as per the government norms, right है ना। अच्छा, इसेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो बैचलर डिग्री इन साइंस या नहीं तो डिप्लोमा इंजीनियरिंग हो, यानी डिप्लोमा वाले जो कंप्यूटर साइंस में और अलाइड सब्जेक्ट्स में डिप्लोमा किए हों उनके लिए है, और जो ग्रेजुएट हैं साइंस सब्जेक्ट से उनके लिए है। अच्छा, इसमें कुछ और भी बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी है कि जो पोस्ट कोड अलग अलग दिखाया गया है इसमें, और इस पोस्ट कोड के हिसाब से आप उसके एजुकेशन क्वालिफिकेशन को देख लेंगे और नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है इसको देख लेंगे। आप एक बार थोड़ा धीरे धीरे इसको स्क्रॉल करके आप उसको चेक कर लेंगे, राइट है ना। अच्छा, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो अगर बताएं तो 1075 है। पोस्ट की संख्या बहुत ही बेहतरीन है, जो लोग अपने आप को थोड़ा सा भी तैयार कर लें तो उनका सुनिश्चित बन सकता है। दूसरा पद जो बताया मैंने टेक्नीशियन ग्रुप ए की, टेक्नीशियन ए ग्रुप सी का पोस्ट है जो नॉन गजेटेड नॉन मिनिस्टर, इसके पे स्केल जो है पे लेवल 2 है, जिसमें 19,900 से 63,200 है 7 CPC के तहत। इसका भी एज लिमिट जो है वह 18 टू 28 है और वह गवर्नमेंट के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग छूट भी है। इसके लिए इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है वह tenth class tenth class pass और इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड और institute, certificate from recognized institute, industrial ITI का जो सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए, या certificate of minimum 1 year duration from a recognized institution in the required discipline in the industrial IIT ITI है ना वाले के साथ। डू नॉट क्या do not award certificate in that discipline और national trade certificate in the required discipline, यानी उसके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट हो, जैसे किसी भी ट्रेड में ऑटोमोबाइल है, बुक बाइंडर है, कारपेंटर है, सीएनसी ऑपरेटर है, इस तरह से डिफरेंट ट्रेड्स के लिए है। इसको आप देख लीजिए। इसमें टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो है वह 826 है और कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन जो है, छूट जो है, अब देख लीजिए कितनी वैकेंसी किस कैटेगरी में है। कोड दे रखी है, code for posting station A one for Agra, A two for Ahmednagar, A three for Ambernath और बी वन बालासोर। इसको एक देख लीजिएगा कि किस पोस्टिंग की स्टेशन कहाँ कहाँ है। Person with bench mark disabilities, अब इसके लिए भी कुछ कोड दे रखी हैं, इसलिए कोई बात नहीं, इसको ध्यान रखना है। और रिन्यूमरेशन की बात करें तो बता ही दिया मैंने, इसकी एलिजिबिलिटी समझ में आ गई आपको और इस तरह से है। अब ऑफिशियल साइट पर जा कर के आप इसमें आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, इसमें कहीं कोई टेंशन नहीं है। जैसे आप DRDO से, हाँ एक बात और, इसके जो सेंटर्स हैं exam centres for tier 1 CBT, उसके 39 सेंटर्स बनाए गए पूरे थ्रू आउट द इंडिया, यानी जिसके सेंटर्स आप अपने सुविधा अनुसार आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगर एक आदमी ज़्यादा याद देखिए यहाँ पर इसमें और आगे भी है, इसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो for S T A B selection process will consist of tier one screening, जो टायर वन होगा वह स्क्रीनिंग होगा, एंड टायर टू जो कि फाइनल सिलेक्शन है as described in table number one. आप इसके डिटेल डिस्क्रिप्शन को आप पढ़ लेंगे, आप याद रखें। टेबल वन में बताया है कि C B T for screening test of common to all post codes, quantitative ability यानी मैथ्स का क्वेश्चन होगा, जनरल इंटेलिजेंस यानी जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग यानी जीके का क्वेश्चन होगा, जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर्स होगा, इंग्लिश लैंग्वेज की जानकारी होनी चाहिए, जनरल साइंस की। इसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो होंगे 120 होंगे, मैक्सिमम मार्क्स 120 होगा, इसका ड्यूरेशन जो है वह 90 मिनट्स यानी डेढ़ घंटे का होगा। दूसरा कि जो टायर टू है वह CBT for provisional selection, test specific to the subject of the post code, जिस पोस्ट कोड के लिए आप एलिजिबल हैं उसके लिए स्पेसिफिक होगा। उसके नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं हंड्रेड होंगे और हंड्रेड मार्क्स के भी होंगे। उसके लिए टाइम जो लिमिट है वो नाइन्टी मिनट्स यानी डेढ़ घंटे हैं। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या लिखा हुआ है, स्क्रीनिंग क्राइटेरिया क्या है कि tier one exam for screening the minimum qualifying marks for tier first is forty percent, यानी टायर फर्स्ट में कम से कम चालीस परसेंट मार्क्स आप लाते हैं तो आप उस क्वालिफाई करते हैं यू आर और ओ बी सी के लिए, and thirty five percent for S C and S T के लिए। Candidates will be provisionally shortlisted based on tier one. अगर आप टायर वन कंप्लीट करते हैं तो शॉर्टलिस्ट हुआ। अच्छा, merit merit in the ratio of one is to eight, आपकी जो मेरिट बनेगी वन इज टू एट यानी आठ गुना, इस तरह से नंबर ऑफ वैकेंसी जितनी उसकी एट टाइम्स जो है वो शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, इस तरह से दिखाया गया है इसमें। दूसरा, the last candidate securing equal marks, ध्यान रखिए कि अगर दो बच्चे एक ही जैसे मार्क्स लाए, in bracket will also be included, उनको भी काउंट किया जाएगा। This provisionally shortlisted candidates will be called for tier two exams. Provisional selection का जो टायर टू होगा उसमें will be based on the order of merit obtained in tier two examination depending upon the post category and subject sub category. Minimum qualifying marks for tier second is forty percent for U R and thirty five percent for S C and S T. अच्छा, सबसे इम्पोर्टेंट बात अब है कि टेबल टू में जो पेपर के बारे में बताया गया है वह टेक्नीशियन के लिए है, वह सीबीटी होगा उसका। सेक्शन ए में क्वांटिटेटिव मैथ्स होगा यानी मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके, इसका जो है वो फोर्टी मार्क्स का होगा section A, and section B जो है वह एटी मार्क्स का होगा यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे, वन ट्वेंटी मार्क्स के लिए होंगे और टाइम ड्यूरेशन डेढ़ घंटे का यानी नाइन्टी मिनट्स का होगा। दूसरा टेस्ट जो होगा वह ट्रेड टेस्ट होगा, qualifying in nature, just qualifying nature का होगा, specific to trade related to ITI, जिस ट्रेड से संबंधित उससे होगा। ट्रेड टेस्ट में भी of about one to two hours duration, एक से दो घंटे के बीच का होगा। सेम क्राइटेरिया इसका भी eight times one is to eight के रूप में निकाला गया है। तो इस तरह से मोटी मोटी जानकारी थी, आपको बता दिया गया। विशेष इसके ऑफिशियल साइट पर जाकर के एक बार ज़रूर विजिट करें और बहुत ही बेहतरीन मौका है, इसको आप अपना लें। ठीक, थैंक यू.